Hello friends, my name is Mahipal Singh. I welcome you on Guidely YouTube channel. आज जो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं वो है multiplication tricks. तो ये multiplication tricks आपके बहुत काम की चीज़ें हो सकती हैं, बस आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है और अगर उस टाइप का multiplication आएगा तो वो आपका दो सेकंड में हो सकता है। देखिए पहली कंडीशन क्या है इसमें वो देख लीजिए। When the unit place is same, unit place मतलब सेवन और सेवन सेम है और यहाँ पर टेंथ प्लेस डिजिट का जो सम है वो टेन होना चाहिए आपका। जैसे एट और टू आपका, तो एट और टू आपका क्या बना रहा है, टेन बना रहा है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड है। तो इस टाइप का जो multiplication होगा वो बड़े ही आसानी से अगर आप करते हो, अगर आपके कभी एग्जाम में ऐसा कोई पैटर्न आ जाता है जहां पर यूनिट डिजिट सेम होता है और यहाँ पर ये वाला पार्ट क्या होता है, टेंथ प्लेस डिजिट का जो सम है वो टेन आता है, तो इसको डायरेक्टली हम कैसे कर सकते हैं, इसको डायरेक्टली कैसे किया जा सकता है कि सेवन और सेवन को मल्टीप्लाई करके आप लास्ट के दो डिजिट फिल कर लो तो फोर्टी नाइन आपका एज इट इज आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, एट इंटू टू करना है, बट इसमें ये सेवन ऐड करके लिखना पड़ेगा। तो एट इंटू टू क्या होता है सिक्सटीन और सेवन कितना होता है ट्वेंटी थ्री, राइट। तो आपका आंसर आ जाएगा टू थ्री फोर नाइन। ऐसे ही अगर आप आपको इसको करना है तो 36 इसके लास्ट में आ जाएगा, राइट। तो 6 into six thirty six as it is देगा। तो अब आपको क्या करना है, 3 इंटू सेवन ट्वेंटी वन है और 21 में 6 ऐड करके आपको लिखना है, तो 21 में 6 ऐड करके लिखेंगे तो 2736 आ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर आप 5 इंटू फाइव करेंगे तो 25 आ जाएगा डायरेक्टली, और 5 इंटू फोर इंटू सिक्स करेंगे तो 24, 24 प्लस 5 आपका 295 25 आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 2 इंटू टू, अब यहाँ पर लास्ट के टू डिजिट अगर फिल करने हैं और यहाँ पर तो फोर ही होता है, तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, जीरो फोर लिखना पड़ेगा, बस इतना सा डिफरेंस है। और सिक्स इंटू फोर आपका twenty four and two twenty six, तो टू सिक्स जीरो फोर हो जाएगा। इन द सेम वे यहाँ पर आपके पास आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू, अब आप यहाँ पर देखिए टू इंटू एट क्या होता है सिक्सटीन, और आपको फोर ऐड करना पड़ता है, तो फोर ऐड करना है तो टू जीरो वन सिक्स आ जाएगा। इन द सेम वे यहाँ पर देखिए एट इंटू एट आपको क्या देगा, सिक्सटी फोर देगा। अब आप, आप देखो थ्री इंटू सेवन आपका क्या होता है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन में एट ऐड कर देंगे तो टू नाइन थ्री सिक्स। तो जब भी एग्जाम में इस तरीके का कोई पैटर्न आता है तो वो आप दो से तीन सेकंड में ये डायरेक्ट लिख सकते हैं अगर आपको ये पैटर्न आइडेंटिफाई करना आता है तो। बट ये पैटर्न ध्यान में रखना कि भाई यूनिट डिजिट आपका सेम होना चाहिए और टेंथ प्लेस का एडिशन क्या होना चाहिए, टेन होना चाहिए। और ये सारी चीजें ना बेस multiplication के बेसिस पर ही हैं, बट इसमें कुछ पैटर्न फॉलो हो रहा है इसलिए हम इनको और अच्छे से डायरेक्टली कर पा रहे हैं। देखिए दूसरा पैटर्न क्या है, अब यहां पर क्या बोल रहा है, unit place digit sum is ten, तो छह और चार दस है, बट टेंथ प्लेस डिजिट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तो यहां पर अगर आपका यूनिट प्लेस का जब सम आपका टेन होगा ना। वापस से मल्टीप्लाई करके उसी तरीके से लिख दो जैसे आपने लिखा था लास्ट वाले में कि मल्टीप्लाई करके हमने 24 लिख दिया। बट इसमें क्या होता है ना, यहाँ पर इन दोनों का जो multiplication होगा इसमें एक प्लस वन करके मल्टीप्लाई करना है, मतलब थ्री इंटू फोर करना है, तो ट्वेल्व ट्वेंटी फोर आ जाएगा। यहाँ पर देखो थ्री और सेवन का multiplication twenty one as it is लिखा जाएगा। अब यहाँ पर एट इंटू एट नहीं लिखना है, यहाँ पर एट इंटू नाइन लिखना है डायरेक्टली। एट इंटू नाइन होगा तो सेवेंटी टू आ जाएगा। In the same way three into seven आपका क्या होता है ट्वेंटी वन। अब इलेवन और ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थर्टी टू आ जाएगा। ऐसे यहाँ पर ये क्या आएगा सिक्सटीन, राइट, क्योंकि आपका एट इंटू टू क्या देता है सिक्सटीन देता है। अब सेवन इंटू सेवन नहीं करना है आपको, सेवन इंटू एट करना है, फिफ्टी सिक्स करना है, राइट। अब सिक्स इंटू नाइन, अब ये यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा जीरो नाइन लिखना पड़ेगा, और सिक्स इंटू सेवन करेंगे तो फोर टू जीरो नाइन हो जाएगा। तो इस टाइप के जब कोई भी ये वाला पैटर्न आएगा तो आप दो से तीन सेकंड में इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो ये पैटर्न आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं, इनसे आप maths को थोड़ा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं और आप अपनी कैलकुलेशन फास्ट कर सकते हैं, राइट। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और कुछ आपने लर्न किया होगा। अब देखिए हमारी टीम ने एक वीडियो कोर्स लॉन्च किया है और ये वीडियो कोर्स केवल और केवल एक सिंगल एग्जाम के लिए नहीं है। अगर आप क्लर्क का एग्जाम देना चाहते हैं या आरआरबी पीओ का एग्जाम देना चाहते हैं, राइट, या फिर आप आईबीपीएस पीओ का एग्जाम देना चाहते हैं या SBI का एग्जाम देना चाहते हैं, तो ये सारे के सारे एग्जाम एक ही वीडियो कोर्स में कवर हो जाएंगे और उसमें सारी की सारी आपको test series, online mock test series भी अपकमिंग एग्जाम्स की प्रोवाइड कर रहे हैं। हर वीडियो पर आप, हर टॉपिक पर एक वीडियो, दो वीडियो, तीन वीडियोज हैं, जब तक वो टॉपिक क्लियर नहीं हो जाता उस पर प्रैक्टिस पीडीएफ है, फिर उस पर प्रैक्टिस क्विज है, सीक्रेट टेलीग्राम ग्रुप में क्विज होते हैं, आपके डाउट सॉल्व किए जाते हैं, वीकली डाउट क्लियर होता है, लाइफ टाइम वैलिडिटी है और प्रीवियस ईयर पेपर्स भी हम पूरे के पूरे वीडियोस के फॉर्म में रिकैप कर रहे हैं, राइट। तो इस और इसका जब कॉस्टिंग आप सुनेंगे ना तो देखिए फोर्टीन नाइनटी नाइन, अगर आप ना जैसे मैंने कहा कि मान के चलो IBPS PO, SBI PO, right, या फिर क्लर्क या आरआरबी, अगर ये चार टेस्ट सीरीज भी खरीद लोगे ना आप तो भी आपका फोर्टीन नाइनटी नाइन खत्म हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो फोर्टीन नाइनटी नाइन में हम लोग क्या कर रहे हैं, पूरा वीडियो कोर्स और सभी के लिए, केवल एक एग्जाम के लिए नहीं है, बैंक के सभी एग्जाम के लिए ये वीडियो कोर्स सफिशिएंट है। तो अगर आपको इससे रिगार्डिंग में कोई इंक्वायरी करनी है तो फोन कर सकते हैं और यहाँ पर आ, मेल कर सकते हैं, आपकी क्वेरीज का रिप्लाई दिया जाएगा। आई होप आपको वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। आप अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Bye bye and take care.